दोस्तों, आज हम बात करेंगे West Indies vs scotland के बीच में जो T20 world cup का थर्ड मैच खेला जाएगा। बात करेंगे दोनों ही टीमों की Playing11 की, Dream11 team की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, वीडियो का जो लाइक एम है वो केवल 99 लाइक्स का। I hope आप इसे पूरा जरूर कर दोगे। मैच वेन्यू की बात करें तो ये मैच हॉबर्ट में खेला जाएगा। इंडिया में आप इस मैच को साढ़े नौ बजे से लाइव देख सकते हो। चलिए बात करते हैं पिच रिपोर्ट की। तो दोस्तों, ये जो पिच है फास्ट बॉलिंग और बैटिंग के लिए दोनों के लिए अच्छी रहती है। यहाँ पे बॉलर्स को हेल्प भी मिलती है, लेकिन फास्ट बॉलर्स को, और यहाँ पे स्कोर भी अच्छा बनता है। लेकिन अगर वेस्ट इंडीज की टीम पहले बैटिंग करती है तभी आपको एक हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिलेगा, और अगर स्कॉटलैंड की टीम पहले बैटिंग करती है तो आपको डेढ़ सौ के आसपास का ही स्कोर देखने को मिलने वाला है। साथ ही में इस ग्राउंड पर जो लास्ट के तीन टी ट्वेंटी मैचेस खेले गए उनका आप रिजल्ट देख सकते हो, कितना क्या स्कोर बन रहा है लास्ट के तीन मैचेस में। इस ग्राउंड पर केवल तीन ही टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस खेले गए, जिसमें फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने दो मैच जीते और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने एक मैच जीता है। यहाँ का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ चौहत्तर रन का, हाईएस्ट स्कोर Australia ने बनाया, लोएस्ट स्कोर इंग्लैंड का है। स्कोरिंग पैटर्न की बात कर लेते हैं, डेढ़ सौ और एक सौ उनहत्तर के बीच का स्कोर यहाँ पे एक बार बना है। साथ में दोस्तों हेड टू हेड मैचेस की बात करते हैं तो दोनों ही टीमों ने आपस में अभी तक एक भी मैच नहीं खेला, ये फर्स्ट मैच होने वाला है। दोस्तों, ये वेस्ट इंडीज टीम की पॉसिबल Playing11 हो सकती है, मे भी आपको इसमें एक दो चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। चलिए प्लेयर परफॉर्मेंस की बात करते हैं। तो गाइस, इवन लुइस और काइल मायर्स आपको ओपन करते नजर आने वाले हैं। यहाँ पे लुइस की बात करते हैं, काफी लंबे समय बाद टीम में वापसी करेंगे, पर इंपॉर्टेंट प्लेयर है। वार्म अप मैच में केवल दो ही रन बना पाए थे। काइल मायर्स की तरफ चलते हैं तो दोस्तों आप इनके लास्ट मैच का परफॉर्मेंस देखो, छह रन किए थे और बॉलिंग भी करी थी, पर विकेट इनको नहीं मिला था। Brandon King guys West Indies team के काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर, वन डाउन आपको बैटिंग करते हुए नजर आएंगे। वार्म अप मैच में चौंसठ रन की एक शानदार इनिंग उन्होंने खेली थी। निकोलस पूरन की बात करते हैं, टीम के कैप्टन है, विकेट कीपर बल्लेबाज हैं। वार्म अप मैच में छियालीस रन किए थे, पर उससे पहले वाले इंटरनेशनल मैचेस में कुछ खास परफॉर्मेंस इन्होंने नहीं किया है। रोमन पोवल की बात करते हैं तो दोस्तों इस प्लेयर को मैंने आज तक स्कोर करते हुए नहीं देखा है। आपका क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताइएगा, और इनके लास्ट के मैचेस का परफॉर्मेंस देख सकते हो। रेफर की बात करते हैं तो गाइस मुझे लगता है इस मैच में ये खेल सकते हैं। वार्म अप मैच में तीन विकेटें इन्होंने निकाले थे और गाइस एक बैटिंग का भी ऑप्शन ये मिल जाते हैं। साथ में होल्डर की बात करते हैं तो दोस्तों आप इनका लास्ट मैच देखो सोलह किए थे, साथ में बॉलिंग में पर विकेट नहीं मिला था, पर ये इंपॉर्टेंट प्लेयर है। ग्रैंड लीग और गाइस स्मॉल लीग में भी आप इनको कप्तान और वाइस कप्तान के तौर पर ट्राई कर सकते हो। ओडियन स्मिथ की बात करते हैं तो दोस्तों ये भी काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर, बैटिंग आने पे हिटिंग भी लगा देते हैं, साथ में बॉलिंग में भी विकेट चटकाते हैं। अकील हुसैन दोस्तों इनकी बात करते हैं, दोस्तों Australia में मैचेस हो रहे हैं और Australia की पिचेस के बारे में आपको पता ही होगा गाइस, यहाँ पे पेसर्स को ज़्यादा हेल्प मिलती है, स्पिनर्स को कम हेल्प मिलती है, इसलिए गाइस इनको आप अपनी टीम में ड्रॉप करके भी चल सकते हो और लास्ट के तीनों मैचेस में इनको विकेट नहीं मिला है। अल्जारी जोसेफ की तरफ चलते इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, लास्ट मैच में तीन बेहतरीन विकेट इन्होंने निकाले हैं। ओबर्ट मकॉय ने अपने लास्ट वार्म अप मैच में एक विकेट, उससे पहले वाले मैच में दो विकेटें निकाले थे।
दोस्तों ये स्कॉटलैंड टीम की पॉसिबल Playing11 हो सकती है, मे भी आपको इसमें भी एक दो चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। चलिए प्लेयर परफॉर्मेंस की बात करते हैं। सबसे पहले जॉर्जी मुंशी की बात करते हैं। तो गाइस आप इनके लास्ट के मैचेस का परफॉर्मेंस देखोगे, इतना कुछ खास नहीं किया, पर टीम के इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। जी हाँ दोस्तों, माइकल जॉनस की बात करते हैं तो दोस्तों आप देखोगे सेकंड लास्ट मैच छियानवे रन की एक शानदार इनिंग खेली थी और उससे पहले वाले मैच में आप देखो सत्तानवे और पचास, और गाइस लगातार ये स्कोर करते आ रहे हैं। ये जो इनका परफॉर्मेंस है गाइस सभी मैचेस का है। फिर गाइस यहाँ पे मैथ्यू क्रॉस की बात करते हैं जो कि विकेट कीपर बल्लेबाज हैं, ये भी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, आप यहाँ पे इनका परफॉर्मेंस देख सकते हो। फिर गाइस रिचर्ड की बात कर लेते हैं। गाइस इनकी बात करें टीम के कैप्टन है, साथ में एक ऑलराउंडर बैटिंग भी करते हैं, साथ में बॉलिंग भी थोड़ी बहुत ये कर लेते हैं। वार्म अप मैच में आप देखो इकतालीस किए थे, साथ में बॉलिंग भी करी थी, पर विकेट इनको नहीं मिला था। माइकल लीस की बात करते हैं तो दोस्तों वार्म अप मैच में सैंतीस किए थे, बॉलिंग में विकेट नहीं मिला था, पर उससे पहले वाले मैच में इकतालीस और गाइस दो बेहतरीन विकेट इन्होंने निकाले थे। मैकलॉड की बात कर लेते हैं तो गाइस इनका लास्ट मैच का आप यहाँ पे परफॉर्मेंस देख सकते हो, इतना कुछ खास नहीं था, लेकिन गाइस इस मैच में देखिए एक सौ तैंतीस किए थे। जी हाँ दोस्तों, साथ में बॉलिंग भी करते हैं। जी हाँ, एक बड़े प्लेयर है, आप इनको जरूर ट्राई करिए। ग्रैंड लीग में आप इनको कप्तान के तौर पर भी ट्राई कर सकते हो। क्रिस की बात करते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पे देखो वार्म अप मैच में एक विकेट निकाला था, साथ में उससे पहले वाले मैच में चौदह किए थे। फिर गई मार्क वाट की बात करते हैं तो दोस्तों आप इनके लास्ट मैचेस का परफॉर्मेंस देख सकते हो यहाँ पे। साथ में क्रिस शोले की बात करते हैं तो दोस्तों आप देखोगे लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला, पर उससे पहले वाले मैच में दो विकेट तीन विकेट गई, लगातार विकेटें ये भी निकाल रहे हैं। फिर गाइस जोश की तरफ चलते हैं तो दोस्तों आप इनका परफॉर्मेंस देखो, एक विकेट तीन विकेट तीन विकेट, लगातार ये भी विकेटें निकालें। गाइस स्कॉटलैंड को आप हल्के में नहीं ले सकते, इनके प्लेयर्स भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करके आ रहे हैं। साथ में यहाँ पे ब्रैडली की बात करते हैं तो दोस्तों आप इनका भी परफॉर्मेंस देखो, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस ये भी दे रहे हैं। जी हाँ दोस्तों। दोस्तों अगर आप भी मेरी तरह कमाल की विनिंग करना चाहते हो तो आप इस ऐप के बारे में जान लो। इस ऐप का नाम फैंटेसी अखाड़ा है। ऐप का लिंक और Referral Code मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। साथ में Referral Code का यूज करोगे तो आपको पाँच सौ रुपये का बोनस मिलता है, साथ में कॉइन्स भी मिलते हैं। इन कॉइन्स को आप रियल कैश में कन्वर्ट कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, कैसे करोगे इसके ऊपर फुल वीडियो बना रखिए, उस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाके जरूर से देख लीजिएगा। साथ ही में मेरा जो हाईली इन्वेस्टमेंट रहता है वो यहाँ पर ही रहता है, आप देख सकते हो। मेरी विनिंग्स और मेरा डिपॉजिट बैलेंस देख के आप अंदाजा लगा ही सकते हो कि मैं यहाँ पे कितना हाई इन्वेस्टमेंट करता हूँ। दोस्तों मैं यहाँ पे हाई इन्वेस्टमेंट क्यों करता हूँ, क्योंकि यहाँ पे जीतना आसान है, कंपटीशन कम है, एंट्री फीस भी कम लगती है अदर फैंटेसी ऐप्स के मुकाबले। साथ में दोस्तों यहाँ का जो मिनिमम विड्रॉल है केवल पचास रुपये का, पचास रुपये होते ही आप विड्रॉल ले सकते हो, वो भी इंस्टेंट। जी हाँ दोस्तों, एक बार आप भी ट्राई करके देखो, आपको भी बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है।
विकेट कीपर सेक्शन की बात करते तो मैंने यहाँ पे निकोलस पूरन को पिक किया है। ऑप्शन की तरफ चलते क्रॉस की भी एक ऑप्शन है, लेकिन दोस्तों स्मॉल लीग के लिए निकोलस पूरन बेस्ट ऑप्शन रहने वाले हैं। अगर ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो उसमें आप क्रॉस को ट्राई कर सकते हो, बाकी नीचे के दोनों ऑप्शन आपके लिए रिस्की रहेंगे। चलिए बात करते हैं यहाँ पे बैटिंग सेक्शन की। तो यहाँ पे मैंने चार बैट्समैन पिक किए। सबसे पहले मैंने यहाँ पे मुंशी को पिक किया, इनके बाद मैंने बर्मिंगटन को पिक किया एंड फिर देखो मैंने यहाँ पे लुइस को रखा है और गाइस फिर आप देखो मैंने ब्रैंडम किंग को पिक किया है। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं, मैकलॉड की एक ऑप्शन है, आप इनको ट्राई करना चाहते हो कर सकते हो। साथ में पोवल को मैं बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करने वाला हूँ गाइस, आज तक मैंने इनको परफॉर्मेंस करते हुए नहीं देखा है। स्मॉल लीग में बिल्कुल भी ट्राई ना करें, करना चाहते हो एक टीम में आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। साथ में ब्रॉक्स और जॉनसन रिस्की रहने वाले हैं। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन की। अगर आप ट्राई करना चाहते हो यहाँ से माइकल जोनस को ट्राई कर सकते हो, ओपनिंग पे आएंगे, अच्छे प्लेयर हैं। चलिए अब बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन की। तो यहाँ पे मैंने तीन ऑलराउंडर पिक किए। सबसे पहले मैंने होल्डर को रखा है, फिर मैंने काइल मायरस को पिक किया एंड इनके बाद मैंने लीस को पिक किया है। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं तो गाइस रेफर के साथ जा सकते हो, अगर खेलते हैं तो इनको ट्राई कर सकते हो, ग्रेविस के साथ जा सकते हो, ये दोनों आपके लिए एक बेस्ट पिक बन सकते हैं। चलिए बात करते हैं बॉलिंग की। तो यहाँ पे मैंने तीन बॉलर्स पिक किए। सबसे पहले मैंने मकॉय को रखा है, फिर मैंने वाट को पिक किया एंड इनके बाद मैंने अल्जारी जोसेफ को पिक किया है। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं, आप यहाँ से ट्राई करना चाहते हो जोश दावे के साथ जा सकते हो, ओडियन स्मिथ को ट्राई कर सकते हो, ये अच्छी ऑप्शन बन सकते हैं। साथ में यहाँ पे क्रिस शोले की ऑप्शन है, आप इनको ट्राई करना चाहते हो कर सकते हो। चलिए कप्तान और वाइस कप्तान की बात करते हैं। तो दोस्तों कप्तान आप देखोगे मैंने यहाँ पे काइल मायरस को बनाया, वाइस कप्तान मैंने होल्डर को बनाया। ऑप्शन की तरफ चलते हैं, अल्जारी जोसेफ बेस्ट ऑप्शन रहेंगे, इनके साथ जा सकते हो। साथ में ब्रैंडम किंग को भी आप ट्राई कर सकते हो, ये दोनों आपके लिए अच्छे ऑप्शन रहेंगे। चलिए टीम को करते हैं सेव। दोस्तों ये हमारी फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेगी। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि टॉस होने के बाद स्मॉल लीग की और ग्रैंड लीग की टीम्स मैं आपको यहाँ पे देता हूँ, तो यहाँ पे जरूर से जुड़ जाएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।